Xiaomi Redmi Note 8 Pro के प्राइस एंड बॉक्स को फाइनली लीक कर दिया गया है। सो आज इस वीडियो में इसके बारे में मैं बात करने वाला हूँ। So hey what's up guys, Ajay here, और डिटेल बारे में बात करेंगे कि यार किसने लीक किया है और क्या क्या प्राइस बेसिकली हमें Xiaomi के Redmi Note 8 Pro में देखने को मिल जाती है। चलो यार सबसे पहले बात करते हैं बॉक्स के बारे में। तो यार यहाँ पे जो Xiaomi के जनरल मैनेजर है Redmi के, लू वेबिंग, तो उन्होंने जो है finally Xiaomi Redmi Note 8 series का बॉक्स जो है लीक कर दिया गया है। तो यहाँ पे जो है अगस्त 29 को ये जो है चाइना में लॉन्च होने वाला था और उससे पहले ही सामने आप देख सकते हो Xiaomi Redmi Note 8 Pro का बॉक्स बेसिकली आपको देखने को मिल जाता है, जो कि पूरा रेड कलर में है और सामने लिखा हुआ है Redmi Note 8 Pro। तो ये कुछ बॉक्स बेसिकली आपको जो है इंडियन में भी देखने को मिल जाएगा, मतलब जब ये इंडिया में लॉन्च होगा। बेसिकली अभी ये सिर्फ और सिर्फ चाइना में लॉन्च हो रहा है, तो ये चाइना का रिटेल बॉक्स है। सेम आपको इंडिया में भी सेम ऐसा ही रिटेल बॉक्स देखने को मिल जाएगा। चलो अब बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज़ के बारे में जो कि Xiaomi Redmi Note 8 Pro के बारे में आ रही है। तो ये है कि Xiaomi Redmi Note 8 का प्राइस जो है फाइनली लीक कर दिया गया है। यहाँ पे जो है Xiaomi Redmi Note 8 Pro, जैसे कि आप सभी को पता है कि सबसे पहले चाइना में लॉन्च होता है, फिर आकर के ग्लोबली मतलब इंडिया में जाकर के लॉन्च होता है। तो यहाँ पे अगर मैं बात करूँ Xiaomi Redmi Note 8 Pro के बारे में, तो 6 GB RAM and 128 GB storage का वेरिएंट का जो प्राइस रखा गया है चाइना में वो रखा गया 18,000 रुपये में। मतलब अगर ये इंडिया में आएगा तो मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये 17,000 18,000 मतलब इतने ही रुपये में बेसिकली इंडिया में भी लॉन्च होगा। यहाँ पे नेक्स्ट मैं बात करने वाला हूँ 8 GB RAM और 128 GB storage के बारे में। तो यहाँ पे जो है इन्होंने इसका प्राइस रखा हुआ है 21,000 रुपये। मतलब Note 8 Pro का जो है लगभग लगभग इन्होंने 3,000 रुपये का फर्क ला दिया है। अगर आप 1-2 GB RAM बढ़ाते हो तो 3,000 रुपये आपको एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा। तो ये चीज़ मेरे को सही नहीं लगती है कि यार मतलब थोड़ा सा बढ़ाया और इतना एक्स्ट्रा पे करना पड़ा, तो वो मेरे को सही नहीं लग रही है। चलो नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे Xiaomi के Redmi Note 8 के बारे में कि यार इसकी प्राइस कितनी होने वाली है। तो यहाँ पे जो है इन्होंने रखा जो प्राइस है चाइना में वो रखा है 12,000 रुपये में। देखते हैं यार इंडिया में कौन सा वेरिएंट में मतलब किस प्राइस रेंज में 4 GB 64 GB basically हमें Xiaomi के Redmi Note 8 में देखने को मिल जाता है। और नेक्स्ट मैं बात करने वाला हूँ Xiaomi Redmi Note 8 Pro के कुछ स्पेसिफिकेशंस को भी यहाँ पे इन्होंने लीक कर दिया गया है। यहाँ पे आप सामने देखोगे कि Xiaomi Redmi Note 8 Pro और <laughs> जो है चाइनीज भाषा में कुछ लिखा हुआ है, तो मेरे वो समझ में नहीं आ रहा है। ट्विटर पे ये जो है इमेज लीक करी गई है। नीचे आप देख सकते हो कि Xiaomi Redmi Note 8 Pro में आपको 6.53 इंच का डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जो कि रेजोल्यूशन होगा 2340x10 full HD resolution होगा। नीचे की तरफ आप देख सकते हो प्रोसेसर साफ साफ हमें दिख रहा है कि MediaTek का MTK Helio G90T है, जो कि बहुत ही लेटेस्ट प्रोसेसर है MediaTek की तरफ से। तो देखते हैं यार किस तरीके का परफॉर्मेंस बेसिकली हमें देखने को इसमें मिल जा रहा है। वैसे तो यार ये लोग बता रहे हैं कि यार ये गेमिंग सेंट्रिक स्मार्टफोन भी होने वाला है, तो भाई वो जब फोन लॉन्च होगा और जब यूनिट्स आएंगे तो वो यार हमें पता लगेगा कि किस तरीके का फ़ोन बेसिकली हमें देखने को मिल जाता है। तो ये सारी कुछ जो है लीक्ड मतलब जो चीज़ें थी Xiaomi Redmi Note 8 Pro के बारे में। सबसे पहला था प्राइस और दूसरा था बॉक्स। तो फाइनली उन्होंने ये दोनों चीज़ें जो है लीक कर दी है। तो ये तो वीडियो यार Xiaomi के Redmi Note 8 Pro के बारे में मैंने सोचा यार आप सभी को मैं इन्फॉर्म कर दूं कि यार ये चीज़ें जो है बेसिकली लीक्ड हो चुकी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना यार, कमेंट कर देना और नीचे जाकर के कमेंट बॉक्स में जरूर अपने जो है कमेंट बताना यार कि मैं जो है Xiaomi Redmi Note 8 Pro मतलब आपको कैसा लग रहा है या किस प्राइस रेंज में लॉन्च करने वाले हैं। तो यार मेरे को भी थोड़ा उससे पता लगे या इन्फॉर्मेशन मिले। सो ये थी वीडियो को चाहिए, अगर आपको वीडियो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना चैनल को, जिससे आपको डेली ऐसी वीडियो देखने को। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट और एक बेस्ट एक्साइटेड वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और have nice day.